हेलो माय डियर स्टूडेंट्स तो बच्चों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class eighth subject science chapter eight cell structure and functions. Okay तो बेटा हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं सेल के बारे में, सेल क्या होते हैं, उनका क्या स्ट्रक्चर होता है और उनके क्या-क्या function होते हैं, ठीक है। तो सेल को हिंदी में कहते हैं बेटा कोशिका, ओके। और डिटेल में चलिए हम स्टार्ट करते हैं पढ़ना। तो you have already learned that things around us are either living और नॉन लिविंग, ठीक है। तो सभी बच्चों को पता होगा बेटा कि हम अपने आसपास जो भी चीज़ें देखते हैं उनमें से कुछ लिविंग थिंग्स होती हैं, ठीक है, जीवित होती हैं, और कुछ चीज़ें नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं जो कि अचल होती हैं। Further you may recall that all living organisms carry out certain basic functions. इसके बाद हमने ये भी पढ़ा हुआ है कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके बॉडी में कुछ बेसिक फंक्शंस होते हैं उनको सर्वाइव करने के लिए, ठीक है। अब क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन से फंक्शंस होते हैं? हम्म, तो different sets of organs perform the various functions you have listed. तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ, जैसे कि रेस्पिरेशन एक function है, ठीक है, जो हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं, ठीक है। डाइजेशन एक तरह का function है जो हमारी बॉडी में होता है, ओके। तो ये सारे function जो है बेटा कौन परफॉर्म करता है? हमारी बॉडी के अंदर कुछ ऑर्गन्स होते हैं जो ये सारे function परफॉर्म करते हैं, ठीक है। In this chapter you shall learn about the basic structural unit of an organ. तो जो ऑर्गन्स होते हैं वो ऑर्गन्स भी किससे बनते हैं, ये सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ओके। जो, जो, तो जो बेटा जो चीज़ होती है, जो बेसिक यूनिट होता है जिससे हमारे ऑर्गन, हमारी बॉडी के पार्ट्स बनते हैं, उससे ही हम सेल कहते हैं, ठीक है। तो सेल को आप ब्रिक्स से भी कंपेयर कर सकते हो, ठीक है, ईंट से भी, है ना। जिस तरह एक के ऊपर एक ईंट रख करके एक बिल्डिंग बनाई जाती है, दीवार बनाई जाती है, वैसे ही सेल्स जो हैं हमारी बॉडी में असेंबल होकर के हमारी बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स बनाते हैं और वो पार्ट्स मिलके हमारी बॉडी बनती है।